हेलो एवरीबन वेलकम टु स्टडी ग्लोज मेरा नाम है डॉक्टर सरीता दोस्तो आज हम बात करेंगे CJI की चीफ जस्टिस ओफ इंडिया हमारे जो प्रेजन चीफ जस्टिस ओफ इंडिया है स.A. बोबडे जो की 23 अपरिल को रिटायर हो रहे हैं और अगले जो CJI होने वाल प्रेजन्ट CJI बोबडे नहीं केंद्र सरकार को जस्टिस रमना का नाम जो है दोस्तो वो रैक्यमेंट किया था और इसके बाद सेंट्रल ने राश्ट्र पती को उनका नाम आगे बढ़ाया और इस तरीके से जस्टिस रमना जो है ये भारत के 48-वे CJI बनने जा रहे हैं 26 एप्रेल से as a CJI ये अपना कारे भार जो है संभाल लेंगे और ये आंधर प्रदेश हाई कोट के ऐसे पहले जज होंगे जो की CJI बनेंगे सुप्रेम कोट में CJI बोबडे के बाद ये सबसे सीनियर है इनका जो जन्म है दोस्तों वो 27 अगस्त 1957 में आंधर प्रदेश के कृष्णा डिस्तिक के पुर्ना वरम गाउं में हुआ है और ये एक किसान के बेटे हैं जी हा दोस्तों किसान परिवार में ये पले बढ़े है वहीं इनकी परवरिश हुई है दस फरवरी 1983 में इन्होंने एक एड़ोकेट के तौर पे अपने आपको एंड्रोल्ड कराया था और आंधर प्रदेश हाई कोट में प्रेक्टिस शुरू कर दी थी और 27 जून 2000 में आंधर प्रदेश हाई कोट में ये पर्मानेंट जज बना थे हाला कि कुछ समय पहले आंधर प्रदेश के जो सीयम जगन मोहन रेड़ी है उन्होंने CGI बोबडे से जस्टिस एनवी रमना जो है इनकी शिकायत की थी क्यूंकि रेड़ी का ऐसा कहना था कि जो जस्टिस रमना है ये फॉर्मर सीयम चंदर बाबु के साथ मिलकर उनकी सर स्क्रीम कोर्ट में पूरी इन्वेस्टिगेशन की जाच की और जाच के बाद ये जो शिकायत है इसको खारिज कर दिया गया साथ ही ये जो आरोप है ये जूटे आरोप बताये गए इसमें दो शिकायते थी दोस्तों एक तो रमना की दो बेटियों की ओर से अमरावती में जमीन खरीदने का एक मामला था साथ ही दूसरा जो है रमना की ओर से जगन सरकार जो है उसके खिलाफ जान बुच कर दिये जाने वाले आदेश थे ऐसा जगन रेड़ी की सरकार जो है उनका मानना था खैर आरोप तो खारिज हो चुके हैं अगर हम तेलुगू भाशा के सुप्रीम कोट के साथ ही साथ ही ये एक हाइस्ट रैंकिंग ओफिसर होते हैं इंडियन फेडरल जुडिशेरी के तो इस तरीके से देश के 48 वे CGI बनने जा रहे हैं एनवी रमना सब्सक्राइब भर